Hey guys, welcome back. So एक नई क्लास में आपका स्वागत है और आज हम लोग जो मिलर इंडिसेस है उससे कुछ आगे मूव करने वाले हैं। तो हम लोग ये देख चुके थे कि मिलर इंडिसेस क्या होते हैं, इसको हम एच के एल से डिनोट करते हैं और क्या इसको हम निकालने की टेक्निक अपनाते हैं, किस तरह से हम एक प्लेन को रिप्रेजेंट करते हैं in the form of Miller indices. तो आज उसी से हम आगे बढ़ने वाले हैं। आज हम ये देखेंगे कि किसी भी क्रिस्टल स्ट्रक्चर, किसी भी क्रिस्टल के अंदर जो डिफरेंट टाइप्स के जो प्लेन होते हैं, लेट सपोज हमारे पास एक क्रिस्टल दिया हुआ तो उस क्रिस्टल में जो एटम्स को मिलाने वाले जो प्लेन्स बनते हैं उन प्लेन्स के बीच की स्पेसिंग निकालने के लिए हम किस फॉर्मूले का यूज़ करते हैं। तो जो हमारा टॉपिक है आज का, that is interplanar spacing. Interplanar spacing. तो interplaner Spacing निकालने की तकनीक क्या है इसको समझते हैं। लेट अस सपोज ये हमारे पास कोऑर्डिनेट सिस्टम है, ये हमारी एक्स, ये वाई और ये जेड एक्सिस, ठीक है। थोड़ा सा फिगर को साफ सुथरा बनाने के लिए अपन यहाँ पे कुछ कंसीडर करेंगे। कंसीडर ये करेंगे कि लेट अस सपोज एक प्लेन है जो कि ओरिजिन से पास हो रहा है, ये हमारा ओरिजिन है, ओरिजिन से एक प्लेन पास हो रहा है और प्लेन किस तरह से पास हो रहा है, लेट अस सपोज ये हमारे पास ओरिजिन था तो ओरिजिन से इस तरह से बिल्कुल सपाट तरह से प्लेन यहाँ से पास हो रहा है, ठीक है। उसको ये आप, आप समझ सकते हैं जो बोर्ड का प्लेन है ये ओरिजिन से पास हो रहा है, ठीक भाई। अब हम करने क्या वाले हैं, यहाँ पे हम एक एक्स्ट्रा प्लेन ड्रॉ करेंगे। किस तरह से, कुछ इस तरह से कि लेट अस सपोज ये हमारे पास एक प्लेन है, याद है ये वन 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 टाइप का एक प्लेन है जिसकी मिलर इंडिसेस आपकी शायद वन वन इस टाइप के कुछ आएंगे, तीनों में कुछ ना कुछ आएगा, तो इस टाइप का एक प्लेन है, तो इसको हम यहाँ नहीं दिखाते हैं। चलो ये एक प्लेन है और एक प्लेन हमारा ओरिजिन से पास हो रहा है, ठीक भाई। इन दोनों प्लेन्स की स्पेसिंग हम यहाँ पर कैलकुलेट करने वाले हैं। तो लेट अस सपोज यहाँ पर हमने कोई एक इस पे एक पॉइंट मान लिया, इस प्लेन के ऊपर हमने एक पॉइंट माना हुआ है ये, ठीक है। आपको थ्री डी में स्ट्रक्चर को इमेजिन करना पड़ेगा, थ्री डी में, ठीक है। तो ये हमने एक पॉइंट मान लिया, मान लो इस पॉइंट को नाम दे दिया हमने पी पॉइंट, ठीक है। तो जब इसको हम ओरिजिन से मान लो हमने ये मिला दिया, इस तरह से हमने इसको ओरिजिन से मिला दिया, थोड़ा सा और इसको अच्छी पोजीशन में लेते हैं ताकि समझ आए। मान लो ये वो आपका पॉइंट है, इस जगह मानते हैं, इस जगह भी इधर करते हैं ये, ठीक है। तो मान लो ये हमने इसको मिला दिया इस तरह से। अब देखना हम करने क्या वाले हैं, इस पॉइंट से इसको यहाँ मिला देंगे, दिख रहा है, थोड़ा और डार्क बनाने की कोशिश करते हैं। इसको आपको थ्री डी में इमेजिन करना पड़ेगा, ठीक है। ये इसको यहाँ से मिला देते हैं, इसको बनाना थोड़ा सा छोटी जगह में टफ है ये, ठीक है। और थर्ड चीज़ हमने इसको इस पॉइंट मिला देंगे, ठीक। ये तीनों जगह मिल गया। अब देखो हम करने क्या वाले हैं, हम क्या मानते हैं कि ये हमारा ओरिजिन था इस तरह से, और ये पॉइंट हमने क्या माना था, पी पॉइंट, ठीक भाई। हमने क्या मान लिया कि ये जो इंटरसेप्ट्स थे, मान लो ये ए पॉइंट, ये बी पॉइंट, ये सी पॉइंट, तो हम एक बात जानते हैं कि H ratio K ratio L जो होता था वो हमारा क्या था, A upon O A ratio B upon O B ratio C upon O C, ये था, ठीक है। तो यहाँ से O O A O B O C निकालने के लिए हम तकनीक क्या अपनाते हैं कि ओ ए जो आएगा वो आएगा हमारा A by H, O B जो आएगा that will be B by K, and O C जो आएगा that will be C by L, ठीक है। यानी ओ ए की जो value that is A by H, ये हमको पता है, ये वाली डिस्टेंस, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस, तीनों डिस्टेंस हमको पता है। थर्ड चीज हमने क्या मानी कि जो ओ पी है, ओ पी की वैल्यू हमने मान ली कुछ डी, इसी डी को हमें कैलकुलेट करना है क्योंकि यही जो है जो ओरिजिन से एक प्लेन पास हो रहा है और ये जो ए बी सी प्लेन है, इन दोनों प्लेसेस प्लेन्स के बीच की डिस्टेंस क्या है हमारी डी है, ठीक है। अब चलते हैं आगे, देखो इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, लेट अस सपोज ये जो ओपी लाइन है, ये जो डी डिस्टेंस है, ये हर, यानी मान लो ओ ए से, ओ बी से और ओ सी से respectively alpha beta and gamma angle बना रहा है। लेट अस सपोज हमने मान लिया कि अल्फा बीटा एंड गामा ये जो एंगल्स हैं ये ओपी बना रहा है, ओपी बना रहा है किसके साथ, O A, O B and O C के साथ। आई होप बात यहां तक समझ आई होगी, ठीक है। तो ये बात अगर हमको पता हो गई, ध्यान से देखो ये वाले जो तीनों एंगल होंगे कौन से होंगे, देखो ध्यान से, ओ पी ए एंगल जो होगा ये 90 होगा, ओ पी सी 90 होगा और ओ पी बी 90 होगा, ठीक है। अब देखना तो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल आपको मतलब थ्री डी में देखना चाहिए, ये ये वाला ट्रायंगल ओ ए पी, ये वाला ट्रायंगल आपको एक राइट एंगल ट्रायंगल देखना चाहिए, जिसमें से ये वाला जो एंगल है ये आपका 90 डिग्री है, ठीक है, और ये एंगल अल्फा है। अब ध्यान से देखो इसको हम इस तरह से बनाते हैं कुछ, ठीक, ये आपका ओ पॉइंट, ठीक है, पी पॉइंट पे राइट एंगल है और ये आपका ए पॉइंट और ये एंगल अल्फा है, ठीक है। ओ ए की डिस्टेंस कितनी है, ध्यान से देखो, ओ ए कितना हमारा ए बाई एच, ठीक है, और ओ पी की डिस्टेंस कितनी है, डी। तो ध्यान से देखो इसमें कॉस अल्फा अगर अपन निकालेंगे तो कॉस अल्फा की वैल्यू कितनी आएगी, कॉस अल्फा की वैल्यू हो जाएगी D by A by H, यानी ए एच सॉरी डी, चलो इसको इसी तरह से बना देते हैं, D by A upon H इस तरह से बना देते हैं। सिमिलरली कॉस बीटा, सिमिलरली कर रहे हैं, ठीक है, सेम प्रोसीजर उसमें भी लागू। कॉस बीटा, कॉस बीटा की वैल्यू आएगी आपकी डी बाई, इसमें जो ओ बी आएगा अपॉन में, तो यानी बी अपॉन के। आप इस ट्रायंगल में देखेंगे कौन सा, ओ पी बी। सिमिलरली एक एंगल आपके अल्फा की जगह इसमें बीटा होगा, ए बाई एच की जगह कितना आएगा हमारा बी बाई के, सिमिलरली ये आंसर आएगा इसका, ठीक है। और कॉस गामा की वैल्यू कितनी आएगी, कॉस गामा जो आएगा that will be D by B की जगह सी और के की जगह एल। बात क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। अब क्या करेंगे, एक चीज आप जानते हैं, दैट चीज इज, क्या जानते हैं आप, जगह बनाते हैं थोड़ी सी। तो एक चीज आप जानते हैं क्या होती है कि cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma is equal to one होता है। ये आपने मैथमेटिक्स में, ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ा होगा, ठीक है। तो इन तीनों की जो वैल्यूज है यहाँ पे रख देते हैं, क्या आ जाएगा, d by H by K, D square by H by K का square plus D square by B by sorry D H A by H, ठीक है, upon is plus D square by B by K का square plus D square upon C by L का स्क्वायर इज इक्वल टू वन। बात क्लियर है यहाँ तक। अब क्या करेंगे, डी की वैल्यू हमको निकालनी है तो ऊपर से डी स्क्वायर कॉमन ले लो और उसको अपॉन में उधर भेज दो, क्या आ जाएगा, इधर आ जाएगा H square by A square plus K square by B square plus L square by C square is equal to one by D square, ठीक है। वैल्यूज को आप पलट दो, जब वैल्यूज को आप पलट देंगे तो आपका क्या आ जाएगा, D square is equal to one by, ये पूरा डिनोमिनेटर में चला जाएगा, H square by K square plus sorry H square by A square plus K square by B square plus L square by C square, ठीक है। इधर स्क्वायर लगा हुआ है, इधर इसको ले जाएंगे, क्या आ जाएगा, अंडर रूट। यही फॉर्मूला होता है interplaner Spacing का। क्या होता है formula, d is equal to one upon under root के अंदर H square by A square plus K square by B square plus L square by C square. This is the formula for interplanar spacing between two planes. अगर हम दो प्लेन्स की बात करें तो दो प्लेन्स के बीच का जो सेपरेशन होता है उसको हम इस फॉर्मूले से कैलकुलेट करते हैं।
आई होप यहाँ तक बात समझ आई होगी। अगर बात समझ आई तो इसको आप नोट कर लीजिए। तो यहाँ तक आई होप बात आपको समझ आ गई होगी। एक चीज़ ध्यान रखना कि जो interplaner Spacing का जो कॉन्सेप्ट है ये आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम का एक फेवरेट टॉपिक होता है। जो क्वेश्चंस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं उनमें से ये एक टॉपिक उनका फेवरेट होता है कि interplaner Spacing, इसमें बेशुमार क्वेश्चंस इसमें वो पूछते हैं। मतलब आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हो, अलग अलग टाइप डाटा चेंज करते जाएंगे, सवाल बनाते जाएंगे। तो आप खुद अब इसमें क्या करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, जो भी प्रॉब्लम होगी आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और सेकेंडली इसके क्वेश्चंस मैं भी कराऊंगा, कुछ कुछ क्वेश्चंस मैं प्रैक्टिस सेशन में करा दूंगा, तो आप वहाँ से भी प्रैक्टिस करेंगे। और आई होप जो आप प्रैक्टिस करेंगे उसमें से अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे इसी वीडियो के नीचे, या आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, आप वहाँ पे मुझसे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। तो अब चलते हैं आगे। अगला हमारा जो इसी में चीज़ें हैं वो क्या है कि थोड़ी सी हम बातें पोटेंशियल एनर्जी की करेंगे। किस तरह से, देखो पोटेंशियल एनर्जी इन crystals, बात को समझने का थोड़ा प्रयास करेंगे किस तरह से। लेट अस सपोज हमारे पास एक आ, ये क्रिस्टल है जिसमें ये कुछ एटम्स हैं। लेट अस सपोज हम किसी भी दो एटम्स के बीच की बात करें तो कोई भी क्रिस्टल जो होता है वो स्टेबल कब होता है, जबकि उस पर जो नेट फोर्स लग रहा होगा that force will be zero. बात समझ आ रही है? तो अगर कोई जो हमारा क्रिस्टल है, if a crystal is stable, if a crystal is stable then net force will be zero. बात क्लियर? तो अगर कोई भी चीज स्टेबल है इसका मतलब क्या है, आपने इक्विलिब्रियम के बारे में पढ़ा होगा, आई होप आपने मैकेनिक्स में इक्विलिब्रियम पढ़ा होगा कि इक्विलिब्रियम जो होता है वो तीन तरह का होता है। चलो थोड़ी सी उसकी बात कर लेते हैं इधर कि जो इक्विलिब्रियम होता है, इक्विलिब्रियम जो होता है वो तीन तरह का होता है। पहला इक्विलिब्रियम स्टेबल, दूसरा अनस्टेबल और तीसरा आपका न्यूट्रल। ठीक है, तो स्टेबल, अनस्टेबल और न्यूट्रल इक्विलिब्रियम क्या होता है कि जो स्टेबल, लेट अस सपोज हमारे पास एक इस तरह का एक फिगर दिया हुआ है। मान लो यहां पर आपकी एक बॉल रख दी मैंने, एक बॉल यहां पर रख दी और एक बॉल यहां पर रख दी। आपने शायद मैकेनिक्स में इस तरह के सवाल करे भी होंगे। और आप क्या करें कि इस पॉइंट को हल्का सा या इस बॉल को हल्का सा आप शिफ्ट करना चाहें, अगर आप हल्का सा शिफ्ट करेंगे, इसमें हल्का सा जर्क देंगे तो क्या होगा, ये बॉल जो होगी नीचे की तरफ आएगी। बात क्लियर? अगर आप इस बॉल को हल्का सा जर्क देंगे तो यह ऊपर जाके फिर से नीचे आएगी इस तरह से।
ठीक है। बट आप इसको अगर हल्का सा जग देंगे तो ये सिंपली आगे चले जाएगी, फिर ना बहुत आगे जाएगी ना बहुत पीछे आएगी। बात करिए जितना आपने धक्का दिया वहां तक ये पहुंच जाएगी। तो आप ध्यान से सोचें कि जो ये बॉल थी इसके साथ क्या हुआ कि हमने हल्का सा फोर्स भी लगाया है तो ये जो बॉल है ये पूरी तरह से अनस्टेबलाइज्ड हो गई है, यानी इसका जो इक्विलिब्रियम था दैट इज अनस्टेबल। इसका मतलब है कि ये जो बॉल थी इसमें ज़रा सा भी फोर्स लगाने पर इसकी पोजीशन में काफ़ी चेंज आ रहा है। बट वाइस वर्सा इसमें क्या है कि इसमें जब हम हल्का सा भी फोर्स लगा रहे हैं तो जो इसकी पोजीशन है वो ज़रा सी भी चेंज नहीं हो रही। That means that that equilibrium is stable equilibrium. और जब भी हम अनस्टेबल इक्विलिब्रियम की बात करते हैं तो यहाँ पे जो potential energy होती है दैट इज मैक्सिमम. यहाँ पे जो potential energy होती है that is maximum. And if we talk about, uh, unstable, sorry, stable equilibrium, then here is जो potential energy है that is minimum. बात क्लियर? और न्यूट्रल में कुछ खास ना मिनिमम ना मैक्सिमम, उसके बीच में कहीं पर लाई करती है। यहाँ तक बात क्लियर? तो मैक्सिमम और मिनिमम के बीच में ही इसकी जो potential energy होगी वो लाई करेगी। ठीक भाई, ये बात अपने को समझ आती है, ठीक भाई, मजा आया, अच्छा भी लगा। दूसरी चीज क्या है कि यहाँ पर जो फोर्स होता है, फोर्स की वैल्यू तो जीरो होगी क्योंकि ये इक्विलिब्रियम में रखा हुआ, तो फोर्स की वैल्यू जीरो होगी। यहाँ पर भी फोर्स की वैल्यू जीरो होगी। और अगर फोर्स की वैल्यू जीरो होगी तो आपने एक चीज पढ़ी है कि फोर्स और potential energy में जो रिलेशन होता है that is minus del U या minus D U by D R, ये पढ़ा है आपने, ठीक है। मैकेनिक्स में आपने पढ़ा होगा कि D U by D R का निगेटिव साइन के बराबर क्या होता है, potential energy. या इसी को हम जो वेक्टर फॉर्म में लिखते हैं किस तरह से लिखते हैं कि force is equal to minus del U X by del X I cap, ठीक है, minus del U Y by del Y J cap minus del U Z by del Z K cap, इस तरह से आपने पढ़ा होगा, याद है। सिंपल हमारा करने का मतलब क्या है कि अगर फोर्स जीरो है दैट मींस potential energy की अगर आप बात करें, अगर ये क्वांटिटी जीरो होगी तो आप क्या करेंगे, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो जीरो का इंटीग्रेशन क्या आएगा, कांस्टेंट, यानी यू जो आएगा वो आपका कांस्टेंट आएगा उस पर। यहाँ तक बात क्लियर है। इसका मतलब क्या है, यहाँ पर जो यू है वो कांस्टेंट है और बट कांस्टेंट के साथ साथ मैक्सिमम है। यहां पर भी यू कांस्टेंट है बट कांस्टेंट के साथ साथ मिनिमम है। तो होता क्या एक्चुअल में, जब भी कोई एटम जो होता है वो हमारा अनस्टेबल इक्विलिब्रियम में होता है तो वो बेसिकली एक जगह पे रुक नहीं सकता है। बट अगर हमें उसी एटम को या उसी क्रिस्टल को एक स्टेबल फॉर्म में लाना है, अगर हमें उसी क्रिस्टल को एक सॉलिड क्रिस्टल बनाना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, जो उसके एटम्स होंगे उनके बीच की जो potential energy होगी उसको हमें मिनिमम करना पड़ेगा।
यहाँ तक बात क्लियर है। इसमें थोड़ी सी आपको मैकेनिक्स की फील आ रही होगी। तो सिंपल हमें करना क्या है कि अगर हमें किसी भी क्रिस्टल की जो, अ, क्रिस्टल को स्टेबलाइज करना है तो उसकी पोटेंशियल में क्या करनी पड़ेगी, मिनिमम करनी पड़ेगी। ठीक भाई, बात अपने को समझ आई। ठीक, तो ये वाला जो पार्ट है चाहो तो आप अपने, अ, एक जगह, अलग जगह पे नोट कर लो। तो यही चीज़ आपको ये, अ, ध्यान रखनी है कि जो क्रिस्टल की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर अगर फोर्स जीरो है तो minus del U by del R is equal to zero, यानी यू जो आएगा हमारा कांस्टेंट होगा। और अगर उसको हमें स्टेबल इक्विलिब्रियम रखना है, for stable equilibrium U should be minimum. यहां तक बात क्लियर है। अब हम क्या करने वाले हैं कि फॉर एग्जांपल हमको किसी भी एक पर्टिकुलर, अ, अ, क्रिस्टल के लिए पोटेंशियल एनर्जी का फंक्शन दिया हुआ है, तो हमें भी फाइंड करना पड़ेगा कि किस डिस्टेंस पे जो पोटेंशियल एनर्जी होगी दैट विल बी मिनिमम, और वो जो मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी होगी उसकी वैल्यू क्या होगी, उसको हम किस तरह से कैलकुलेट करेंगे, आपको एक एग्जांपल से मैं समझाता हूँ। लेट अस सपोज कि हमारे पास एक कुछ इस तरह से एक पोटेंशियल एनर्जी का फंक्शन दिया हुआ है कि u is equal to, uh, minus A by R square plus B by R की पावर फाइव। ठीक है, इस तरह से हमको एक पोटेंशियल एनर्जी का फंक्शन दिया हुआ है। यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि जो पोटेंशियल एनर्जी का फंक्शन है ये आपका एक पॉजिटिव सा, एक जो पार्ट है वो पॉजिटिव, अ, साइन के साथ है और दूसरा जो है वो आपका निगेटिव साइन के साथ है। इसका मतलब क्या है, जब भी आप निगेटिव साइन यहाँ पर देखें तो उसका मतलब क्या है, जो पोटेंशियल एनर्जी वाला फंक्शन, ये जो पोटेंशियल एनर्जी का फंक्शन है ये अट्रैक्शन को दिखा रहा है, बट जो ये पॉजिटिव वाला साइन है ये आपके रिपल्शन को दिखाता है। इसका मतलब क्या है कि मान लो अगर दो एटम्स, एक ये एटम एक ये एटम, ठीक है, अगर ये काफी दूरी पर है, मान लो ये काफी दूरी पर है, तो इनके बीच जो फोर्स काम करेगा, if R is large then force will be attractive, interatomic जो फोर्सेस होते हैं वो काम करेंगे एंड, uh, अट्रैक्टिव, ठीक। बट अगर वहीं पर दो जो एटम्स हैं वो पास पास रखे हुए हैं, इस तरह से, इस तरह से रखे हुए, तो यहां पर अगर आर की वैल्यू स्मॉल है तो जो फोर्स होगा वो आपका रिपल्सिव होगा। बात क्लियर? मतलब क्या है, जब भी दो एटम्स, मान लो ये दो एटम्स थे, ठीक है, काफी दूर दूर है, तो जब भी हम इन एटम्स को इतनी दूरी पर है तो इनको बीच में, अ, अट्रैक्शन फोर्स लग रहा है, दैट मीन्स ये पास पास आएंगे। और जब भी पास पास आ रहे होंगे एक टाइम वो आएगा कि जब इनके बीच, देखो अगर ये फोर्स अट्रैक्शन से रिपल्शन में चेंज हुआ है दैट मीन्स बीच में कहीं पर न्यूट्रल भी हुआ होगा। बात समझ आ रही है? इसका मतलब है कि अगर हम ये बात करें कि सिंपल सा यहां पर अट्रैक्शन था, ठीक है, घटना शुरू हुआ, यहाँ पे घटना घट करते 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 जीरो हुआ, फिर इसके बाद रिपल्सिव होगा, बात समझ आ रही है? तो अट्रैक्शन और रिपल्सन के बीच में एक जो न्यूट्रल पॉइंट होता है वो भी आता है, ठीक है। तो वो जो ये वाला पार्ट आपका क्या दिखा रहा है, अट्रैक्टिव फोर्स को, और ये वाला पार्ट क्या दिखा रहा है आपको, रिपल्सिव फोर्स को, ठीक है। तो आपसे बोला क्या गया है कि इनके बीच में एक जो मीन पोजीशन होगी जहां पर आपका फोर्स ना तो अट्रैक्टिव होगा और ना ही आपका रिपल्सिव होगा, वो पोजीशन पे फोर्स कितना होगा, जीरो। व्हेन, अ, क्या था, फोर्स हमारा जीरो होगा जब भी पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होगी, ठीक है। और मिनिमम या मिनिमा या मैक्सिमम निकालने के लिए आप क्या, क्या करते हैं कि इसका डिफरेंशिएशन करेंगे और उसको क्या कर देते हैं बेसिकली जीरो के इक्वल, या फोर्स को हम सिंपली क्या लिखते हैं कि F is equal to minus del U by del R, ठीक है। इसको हमें जीरो के इक्वल करना है तो del U by del R करेंगे तो इसका हम क्या, देखो ध्यान से क्या आ जाएगा ये, two A by R cube, ठीक है ना, थोड़ा शॉर्ट में कर रहा हूँ, ठीक है। मैथ्स वाले थोड़ा, सॉरी बायो वाले थोड़ा ध्यान दें, बायो वाले क्यों पढ़ेंगे इसको। तो देखो क्या जाएगा ये two A by R cube minus five B by R raise to power six, यही आएगा, कैलकुलेशन सही है, ये ऊपर जाएगा माइनस में हो जाएगा, माइनस टू आगे, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो। यहाँ तक बात क्लियर है। अब हमें करेंगे क्या इसमें से, हमें करना क्या है कि वो डिस्टेंस निकालनी है जहां पर कि पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम है या फोर्स की वैल्यू जीरो है। इसका मतलब क्या है, यहाँ से आर की वैल्यू फाइंड करो, आर की वैल्यू फाइंड करेंगे तो क्या आएगा, two A by R raise to power three is equal to five B upon R raise to power six, ठीक है। ये तीन आर है, इधर छः है, तो इधर बचे तीन, ठीक है। ये इधर आएगा, क्या आ जाएगा यहाँ से R raise to power three is equal to five B by two A, या आर की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी हमारी five B by two A raise to power one by three. ये वो डिस्टेंस है, ये एटम्स के बीच की वो डिस्टेंस है जहां पर कि पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू मिनिमम होगी। बात समझ आई? तो इस डिस्टेंस पर अगर एटम प्लेस हैं, अगर ये पोटेंशियल एनर्जी उनका उनके बीच में फंक्शन है, तो इस डिस्टेंस पर ही जब एटम्स रखे होंगे तभी उनके बीच की पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होगी, यानी वो जो क्रिस्टल है that crystal will be stable. बात क्लियर? अब इसी डिस्टेंस पर अगर हम पोटेंशियल एनर्जी निकालना चाहें तो पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू क्या आएगी इसी डिस्टेंस पर, तो U is equal to minus A by R की वैल्यू कितनी है ये, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगा five B by two A power two by three, correct है, प्लस बी बाई इसकी पावर फाइव यानी five B by two A raise to power five by three. अब इसी को आप सॉल्व करते रहो, यही जो वैल्यू है this value is the minimum potential energy in that crystal between two atoms. अगर हम दो एटम्स के बीच की बात करें this is the minimum potential energy.
ठीक है। तो this was all about potential energy in crystals and force in the crystals. So I hope ये बात आज आपको समझ आई होगी। अगर बात समझ आई तो वीडियो को अभी के भी लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दें। सेकेंडली, अब हम आगे क्या करने वाले हैं, तो आगे अब हम बात करने वाले हैं इसी में एक दो छोटे छोटे टॉपिक्स आई होप और होंगे। इसके बाद अपन बात करेंगे ब्रैग्स लॉ वगैरह की। ब्रैग्स लॉ क्या होता है, एक्सरे डिफ्रैक्शन क्या होता है, इसी के अपन इसमें छोटी छोटी बातें करने वाले हैं। सो, अब आपसे मुलाकात होगी अगले इसी के लेक्चर में। सो, शायद ये आपका पांचवा लेक्चर है ना, हाँ शायद पांचवा लेक्चर है। तो अब आपसे छठे लेक्चर में मुलाकात होगी। और आ, मैं लेक्चर्स की जो ड्यूरेशन है इसको बड़ा इस वजह से भी नहीं कर रहा हूँ क्योंकि आप अगर किसी एक पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को देख रहे हैं तो आप इस उस वीडियो में उस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को सीख लें। अगर एक ही वीडियो में मैं तीन चार कॉन्सेप्ट सिखा दूंगा तो शायद आपको भी थोड़ा सा बोरियत लगे। आप एक लेक्चर देखें, थोड़ा सा ब्रेक लें, फिर दूसरा लेक्चर देख सकते हैं। ये नहीं कि एक दिन में एक लेक्चर देख रहे हैं, ठीक है ना। तो ये मत करना कि सिर्फ अगर एक दिन में एक लेक्चर देखोगे तो मुश्किल से पंद्रह बीस मिनट का एक लेक्चर होता है, तो आप खुद भी वहाँ पे लॉस में रहोगे। तो एक दिन में तीन चार लेक्चर तो आप आराम से एक घंटे एक डेढ़ घंटे में आप कवर कर सकते हो। या मैं बहुत बड़ी बड़ी दो दो घंटे की क्लासेस नहीं बनाता हूँ इसी वजह से, ताकि आप रिलैक्स होकर धीरे धीरे पढ़ें, ठीक है। तो चलो अब मिलते हैं अगली क्लास में, और अगली क्लास में थोड़ी अच्छी और अच्छी बातें करेंगे। इसके आप बताना तो थोड़े से न्यूमेरिकल करा दूंगा। तो चलो अब मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन जरूर दबा लेना। चलो आप मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए thank you so much, bye bye.